दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल विल मेडिसिन इंफो में दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं साइपरोहेप्टाडीन ट्रिकोडिलीन सिट्रेट सॉल्बिटॉल सीरप के बारे में जिसमें साइपरोहेप्टाडीन 2 मिली ग्राम है और ट्रिक करने के लिए किया जाता है इसका और अच्छा काम है जैसे दवा को लेने के बाद व्यक्ति को भूख लगने लगती है इस दवा को ज्यादय डॉक बढ़ाने औरaaa को सुरक्षित रखने लिए प्रिश्काइब करते हैं यदि किसी व्यक्ति को भूख ने लगती हो और खाण नहीं पच्छता हो या फिर खाना खाने के बाद उसके बॉडी में कई तरह का प्रॉब्लम रहता हो गैस रहता हो इन कंडिशन में डॉक्टर इस सीरप को प्रिश्काइब करते हैं और इस सीरप को लीवर संबंदित समस्या को दूर करने के लिए भी यूज में लिया जाता है जैसे फैटी लीवर हो गया हो या फिर लीवर में स्वेलिंग आ गई हो इस कंडिशन में भी डॉक्टर इस सीरप को प्रिश्काइब करते हैं यदि किसी विक्ति का वजन कम हो गया हो और कमजोरी लगती हो और भोक न लगती हो ऐसे कंडिशन में डॉक्टर इस सीरप को प् omitting हो सकती हैं व्यक्ति के चेहरे पर swelling आ सकती है व्यक्ति के पेट में दर्द हो सकता है और व्यक्ति को धुंदला दिखाई सकता है कि ऐसे कुछ side effects जो दिखते हैं यदि इस से related कोई भी site effect आपको दिखें तो आप तुरन डॉक्टर को बताएं और डॉक्टर का treatment ले और इस दवा को लेने से सुस्ती और नींद लगती रहती है इस दवा को लेने के बाद आप driving न करें और किसी heavy machine पर काम न करें और इसकी dose की बात करते हैं तो दोस्तों 10 ml सुबा और 10 ml साम को ले सकते हैं और इस सीरप को खाना खाने से पहले लेने को ज़्यादा तर डॉक्टर कहते हैं, खाना खाने से आदा घंटा पहले आप ले ले, कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर या फार्मसिस्ट की सला जरूर ले, क्योंकि दवाओं का अपना-पना साइड इफेक्ट्स होता है, ज खुल सुब्सक्राइब को जब से अब रिके लेवाओं का घंट की सला जकि लेवाँ अपना, सो ये ले आख भी दिए लेने से ले होता है, क्योंकि दोब्साफे सक्द रामसिस्ट की स्वाग ईज़गाँ की समावाना फार्मसिस्ट बड़ कर भी दोर्टर आप इएवाच